नमस्कार दोस्तों, आज हम कक्षा 11 का अध्याय गणितीय आगमन का सिद्धांत शुरू करेंगे, जिसे हम प्रिंसिपल ऑफ mathematical induction भी कहते हैं। ठीक है, चलिएगा आइए शुरू करें। प्रस्तावना। गणितीय आगमन एक ऐसी तकनीक है जिसका प्रयोग विविध प्रकार के गणितीय कथनों का सूत्रीकरण करने में किया जा सकता है जो n के पदों में सूत्राबद्ध हो, जहां n एक धन पूर्णांक है। जैसे one plus three plus five plus and so on plus two n minus one is equal to n square. ठीक है, ये जो कथन है ये n पदों से युक्त है, n पदों n पद दिए गए हैं इसके अंदर। ठीक है, one plus three plus n five plus and so on two n minus one is equal to n square. इसी प्रकार के अन्य उदाहरण one plus two plus three plus and so on plus n is equal to n n plus one by two. ठीक है, इसी प्रकार का कोई अन्य उदाहरण और लिया हमने, वन अपॉन में one into two plus one upon में two into three plus one upon में three into four plus and so on plus one upon में n into n plus one is equal to n upon में एन प्लस वन। ठीक है, तो इस प्रकार के प्रश्नों का सत्यापन करने के लिए, सूत्रीकरण करने के लिए हमें गणितीय आगमन के सिद्धांत की आवश्यकता पड़ी। ठीक है, अब हमें गणितीय आगमन के सिद्धांत की प्रेरणा कहाँ से मिली उसके बारे में जानते हैं। गणितीय आगमन की मूल प्रेरणा एक पतली आयताकार टाइलों का समूह से मिली, जैसा आकृति में प्रदर्शित है। ये हमारे पास में एक आकृति है। अब ये देखिएगा, ये एक टाइल्स है जो एक सतह पर रखी गई है। ठीक है, ये पहली टाइल, ये दूसरी टाइल, ये तीसरी टाइल, ये चौथी टाइल, इस प्रकार की टाइलें रखी गई। इन टाइलों की विशेषता है ये कि एक दूसरे से समान दूरी पर है। ठीक है, दूसरी ये स्वतंत्र है अपने आप में, प्रत्येक टाइल है वो गिरने के लिए स्वतंत्र है। ठीक है, तो अब हम देखते हैं जब प्रथम टाइल को धक्का दिया जाता है तो हम देखते हैं कि समस्त टाइलें गिर जाती है। हमने प्रथम टाइल को धक्का दिया और हम देखते हैं कि सारी टाइल एक एक करके गिर गई। ठीक है, अब हम गणितीय आगमन के सिद्धांत को समझते हैं। गणितीय आगमन का सिद्धांत, गणितीय आगमन का सिद्धांत क्या कहता है? मान लीजिए कि प्राकृत संख्या n से संबद्ध Pn एक प्रदत्त कथन इस प्रकार है कि n is equal to एक के लिए कथन सत्य है, अर्थात P1 सत्य है। अभी P1 का क्या तात्पर्य है? P1 अर्थात पहली टाइल का गिरना, n बराबर एक के लिए कथन का सत्य होना। ठीक है, यदि कथन n बराबर k के लिए सत्य है तो कथन n बराबर k plus one के लिए भी सत्य है, जहाँ k एक विशेष किंतु स्वेच्छ प्राकृत संख्या है, तो कथन Pn सभी प्राकृत संख्याओं के लिए सत्य होगा। ठीक है, अर्थात n बराबर k के लिए सत्य है तो n बराबर k प्लस वन के लिए भी सत्य है। इसका क्या तात्पर्य है कि यानी कि केवी टाइल गिरती है तो k plus one भी टाइल भी गिरेगी। ठीक है, यानी कि k को सत्य मान ले हम, n बराबर k के लिए कथन को सत्य मान लें तो k plus one भी सत्य होगा। ठीक है, आ, यही गणितीय आगमन का सिद्धांत है। अतः गणितीय आगमन के सिद्धांत में दो चरण हैं। हमने देखा एक तो n बराबर वन के लिए कथन का सत्य होना, ठीक है, यह चरण मूल चरण कहलाता है। ठीक है, और दूसरा हमने देखा कि n बराबर k के लिए सत्य होने पर कथन n बराबर k plus one के लिए भी सत्य होना। ठीक है, ये हम ये चरण आगमन चरण कहलाता है। इन दो चरणों पर गणितीय आगमन का सिद्धांत आधारित है। अगर ये दोनों चरण सत्य है तो हम कह सकते हैं उक्त दोनों चरणों का सत्यापन होने पर गणितीय आगमन के सिद्धांत से कथन सभी प्राकृत संख्याओं के लिए भी सत्य होगा। ठीक है, आ, ये दो चरण हम सत्यापित करेंगे किसी भी प्रश्न के अंदर। ठीक है, यही गणितीय आगमन का सिद्धांत है। ठीक है, यानी कि के एन बराबर एक के लिए सत्य प्रूव करेंगे और n बराबर k के लिए सत्य मानकर हम n बराबर k plus one के लिए भी सत्य प्रूव करेंगे। चलिएगा, अब आगे हम हम विधि के बारे में जान लेते हैं, कुछ पदों के बारे में जान लेते हैं। सर्वप्रथम हम कुछ पदों के बारे में जान लेते हैं। जैसे हमने एक उदाहरण लिया, एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस एंड सो ऑन प्लस दो n minus one is equal to n square. ठीक है, सर्वप्रथम हम उक्त कथन को पी एन से व्यक्त करेंगे, अर्थात P n is equal to one plus three plus five plus and so on plus two n minus one is equal to n square. ठीक है, अब पी वन से क्या तात्पर्य होगा? पी वन यानी कि हमने एन की वैल्यू इसमें वन रखनी है। ठीक है, तो एन की वैल्यू वन का तात्पर्य लेफ्ट हैंड साइड के अंदर, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक लेफ्ट हैंड साइड है, लेफ्ट हैंड साइड के अंदर तो प्रथम पद लेना होगा हमने, और राइट हैंड साइड के अंदर एन की वैल्यू वन पुट कर देनी है। तो यहाँ प्रथम पद क्या है मेरे पास में, वन है। ठीक है, वो मैंने ले लिया। अब हम पी टू लिखते हैं। पी टू से तात्पर्य प्रथम दो पद हो जाएंगे। ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड में प्रथम दो पद यानी कि एक और तीन दोनों का योग। ठीक है, प्रथम पद ये था और द्वितीय पद ये था, और राइट हैंड साइड में एन की वैल्यू टू पुट कर देंगे। इसी प्रकार से N is equal to तीन का तात्पर्य यानी कि पी थ्री पी थ्री अर्थात प्रथम तीन पद यहाँ, ठीक है, one plus three plus five और राइट हैंड साइड के अंदर एन की वैल्यू थ्री पुट कर दी हमने। इसी प्रकार से पी फोर, तो यहाँ प्रथम चार पद आ जाएंगे और प्रथम चार पद हमारे पास में यहाँ, तो प्रथम पद तो यहाँ वन था और द्वितीय पद थ्री और तृतीय पद फाइव और इसी प्रकार से अगला पद है वो सेवन आएगा। तो यहाँ एन इज इक्वल फोर के लिए प्रथम चार पद हो गए और राइट हैंड साइड में हमने एन की वैल्यू फोर पुट कर दी, ठीक है। और इसी प्रकार से n is equal to k के लिए हम जब आ, कथन लिखेंगे यानी कि पी के, और पी के से तात्पर्य हमारा होगा तो ये प्रथम के पद आएंगे और केवा पद हम किस प्रकार से निकालेंगे, तो प्रथम द्वितीय तृतीय ये पद तो चलते रहेंगे और केवा पद हम इससे निकालेंगे। इसके अंदर एन की वैल्यू के पुट कर दी तो हमारे पास में केवा पद आ जाएगा और राइट हैंड साइड के अंदर हम एन की वैल्यू के पुट कर देंगे, ठीक है। इसी प्रकार से जब हम के प्लस वनवा पद निकालेंगे तो के पद प्लस वनवा पद कैसे निकालेंगे, तो पर n is equal to k के लिए, ठीक है, कथन लिखना हमने, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक के तो ये तो थे के पद, तो के टर्म्स तो आएगी आएगी और इससे आगे के प्लस वनवा पद आएगा, तो इसके अंदर हमने एन की वैल्यू के प्लस वन रखकर के प्लस वनवा पद ज्ञात कर लिया, ठीक है। और राइट हैंड साइड के अंदर हमने एन की वैल्यू के प्लस वन पुट कर दी तो ये राइट हैंड साइड आ गई, ठीक है। तो ये हो गया कथन पी के प्लस वन अर्थात n is equal to k plus one के लिए कथन, ठीक है। अब हम इससे संबंधित एक उदाहरण को सरल करते हैं। हमें उदाहरण दिया गया है, सभी n greater than one के लिए सिद्ध कीजिए वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का square plus and so on plus n का square is equal to n n plus one two n plus one upon में सिक्स, ठीक है। उक्त कथन को हम पी एन से व्यक्त करेंगे, अर्थात P n is equal to one का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का square plus and so on plus n का square is equal to n n plus one two n plus one upon में सिक्स, ठीक है। अब हम, हम हमने दो चरण सत्यापित करने, एक चरण तो हमारा मूल चरण था और दूसरा आगमन चरण। हम इनको एक एक करके प्रूव करते हैं। सर्वप्रथम मूल चरण एन बराबर एक के लिए, तो लेफ्ट हैंड साइड के अंदर हमारे पास में केवल प्रथम पद आएगा और वो हो गया वन का स्क्वायर और इसकी वैल्यू आ गई वन, और राइट हैंड साइड के अंदर हमने एन की वैल्यू वन पुट कर दी और राइट हैंड साइड में जब हम एन की वैल्यू पुट करते हैं वन तो हम देखते हैं कि हमारे पास में वन, वन प्लस वन और two into one plus one ये तीन टर्म्स बनती है और इनका मल्टीप्लाई करके सरल करने पर हमारे पास में रिजल्ट वन आ जाता है। तो हम लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड हमारी बराबर आ जाती है, तो यानी कि कथन है वो पी वन सत्य है। ये हमारा मूल चरण हो गया। अब हम n is equal to k के लिए सत्य मानकर k plus one के लिए सत्य प्रूव करेंगे, जो कि हमारा आगमन चरण है। तो ये प्रश्न है, मैं एक बार फिर से आगे थोड़ा लिख लेता हूँ ताकि मुझे बार बार पीछे न देखना पड़े। तो अब हम आगमन चरण का सत्यापन करेंगे। तो आगमन चरण में माना n बराबर k के लिए कथन सत्य है, अर्थात पी के वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का square plus and so on plus k का square is equal to k k plus one, two k plus one upon में सिक्स, ठीक है। अब n is equal to k plus one के लिए सत्यापन करेंगे, जिसके लिए हम लेफ्ट हैंड साइड लिख लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास में यहाँ के के तक तो के तो पद दिए गए थे हमें, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर और के का स्क्वायर। ये के पद तो है ही, और के प्लस वन के लिए हम लास्ट पद और लिखेंगे और लास्ट पद हमारे पास में यहाँ से आ जाएगा और वो आ गया के प्लस वन का होल स्क्वायर। अब हम देखते हैं कि यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो वैल्यू है वो के, के प्लस वन और टू के प्लस वन अपॉन में सिक्स है, तो ये वैल्यू हमने यहाँ पुट कर दी, ठीक है, और ये टर्म एज it is आ जाएगी, ठीक है। और अब देखते हैं हम दोनों के अंदर के प्लस वन कॉमन आ रहा है और हमने के प्लस वन कॉमन ले लिया, ठीक है। तो यहाँ तो मेरे पास के अंदर के इंटू दो के प्लस वन अपॉन में सिक्स बचा और इधर हमारे पास में के प्लस वन बचा, ठीक है। अब मैं एलसीएम ले लूँगा और एलसीएम लेने के बाद में मेरे पास में जब मैं इनका मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये तो मेरे पास में टू के स्क्वायर और प्लस के बन जाएगा और सिक्स एलसीएम लेने के कारण ये सिक्स का मल्टीप्लाई इन दोनों से हो जाएगा। तो मैं देखता हूँ कि और ये दोनों टर्म सेम है, ठीक है, यानी कि सिक्स के और के, तो इन दोनों को जोड़ दिया जाएगा तो ये हो जाएगा मेरे पास में सेवन के। तो आगे चलते अब हम यहाँ के प्लस वन और ब्रैकेट के अंदर two k square plus seven k plus six upon में सिक्स आ जाएगा। हम देखते हैं कि ये एक द्विघाती बहुपद है जिसमें इन दोनों का जो मल्टीप्लाई करने पर पहली और तीसरी टर्म का मल्टीप्लाई करने पर ट्वेल्व के स्क्वायर बनता है। तो हमने सेवन के के फैक्टर करने होंगे और सेवन के के फैक्टर इस प्रकार से करने हैं कि ट्वेल्व के स्क्वायर बन जाए, तो फोर के और थ्री के ये इसके दो फैक्टर हो जाएंगे, ठीक है। हमने इसके गुणनखंड कर लिए। अब प्रथम दो पदों से दो के कॉमन आ गया तो के प्लस टू बना और अंतिम दो पदों से तीन कॉमन आकर के प्लस टू बन जाएगा, यानी कि इस पूरी टर्म से के प्लस टू कॉमन आ जाएगा। तो के प्लस वन तो है ही मेरे पास में और के प्लस टू कॉमन आ गया और ब्रैकेट में बचा दो के प्लस तीन बटा में छः, ठीक है। अब हम राइट हैंड साइड लिखेंगे और राइट हैंड साइड कैसे लिखनी है, जो हमारा क्वेश्चन था उसके अंदर हमने एन की वैल्यू के प्लस वन पुट कर देनी है और एन की वैल्यू के प्लस वन रखने पर मेरे पास में ये प्राप्त हो जाएगा और इसे जब मैं सरल करता हूँ तो मेरे पास में ये टर्म आ जाती है k plus one, k plus two और टू के प्लस थ्री अपॉन में सिक्स। और हम देखते हैं लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू भी यही आई थी और राइट हैंड साइड की वैल्यू भी यही आई है, यानी कि हमारा जो कथन है वो के प्लस वन के लिए भी सत्य है। गणितीय आगमन के सिद्धांत से कथन पी एन सभी प्राकृत संख्याओं के लिए सत्य है। ये हमने गणितीय आगमन के सिद्धांत से एक प्रश्न का प्रूफ कर लिया है। कैसे किया? सर्वप्रथम तो हमने मूल चरण इसका सत्यापित किया जो कि एन बराबर एक के लिए था।
और फिर उसके पश्चात n बराबर k के लिए सत्य मानकर हमने k plus one के लिए सत्यापित किया, जो कि हमारा आगमन चरण था। ठीक है, आपने भी इसी प्रकार से एक प्रश्न हल करना है। आज की वीडियो में हमने एक उदाहरण को समझा। इसी प्रकार का एक प्रश्न आप भी हल कीजिए। और जो प्रश्न है अभ्यास हेतु प्रश्न सभी n greater than one के लिए सिद्ध कीजिए। वन का क्यूब प्लस टू का क्यूब प्लस थ्री का cube plus and so on plus n का cube is equal to n n plus one upon में टू और पूरे का होल स्क्वायर। और ये हमने सभी n greater than and equal to one के लिए प्रूव करना है। ठीक है, ये वीडियो धन्यवाद। यह वीडियो मेरे द्वारा बनाई गई है। मेरा नाम दीपक मित्तल, व्याख्याता गणित, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय सादुल।